हेलो एवरिवर्ण सलाव अलेकुम नमस्ते कैसे आप सभी आई होप आप लोग अच्छे होंगे दोस्तों आज एक कमेंट आया एक राहुल कुमार करके हैं भाई साब आप यहां देख सकते हैं कमेंट में इन्होंने लिखा है कि भाई हम लोग बीजा आज तुका है हम लोग हैं और क्या आप बीजा चेक कर सकते हैं तो अभी मैं इनको वीडियो में पूरा बताने वाला हूं आपको भी आप जो भी देख रहा है जो भी नया जाने वाला है गल्फ में या कुवेट में कहीं भी खास करके कुवेट का मैं बताने वाला हूं तो आप बीजा चेक कर सकत हैं फरजी है कि नहीं है और सबसे बड़ा दिक्कत ही होता है कि लोग जान नहीं पाते हैं लोग जान नहीं पाता वन इसमें बीजा नमबर कौन है कौन से बीजा नमबर से जो नमबर है उससे चेक करते हैं कैसे चेक करते हैं असली है नकली है वीडियो पूरा देखिएगा चैनल पर नए है तो सब्सक्राइब कर लिजेगा वीडियो सेर कर दिजेगा ताकि ज्यादा ज्यादा लोग को पता चल जाएगा आप देख सकते हैं उपर से नीचे उपर ये साइड में ये साइड में कहां पर कम दस जगा आपको नंबर मिलेगा दस जगर नंबर मिलेगा लोग यही नहीं जान पाते हैं कि इसमें कौन से नंबर से हमको बीजा चेक करना है सबसे बड़ा confusion यह होता है तो confusion मत हो यह आप यह देखिए जो मैंने यह नीचे वाला यह जो corner पर यहां पर है यह लाल वाले यह रंग से मैंने इसको ऐसे किया है यह original बीजा है अभी दो चीज दिन पहले जो है कि मैंने एक वीडियो बनाया था कि वीजा जिसको चाहिए मेरे पास वीजा है उसी समय निकला था तो आप यह देखिए नीचे यह दस नम्मर का होता है ठीक है यह लिखा है अर्भी में लिखा है रकम अलतलब यानि जो यहां पर रिक्वेस्ट डाला गया था बीजे के लिए वह नम्मर है इसी नम्मर से चेक होता है यह आप दिल लिजे एक नहीं पुरा दस नम्मर है मोबाइल डिजिट के बराबर दस नम्मर है यह और इसी से चेक होता है तो आपको कनफिज होने की जरुद नहीं है किसी भी कुएज के कि Pack by में media में यहीं ओता है व्यजा होता है नीचे यह आपको मैं बताता हूँ कि इस तरह से जो है कि आपको अपना बीजा चेक करना है सबसे पहले तो आप बीजे में समझे कि नम्मर जो कौन सा है जिसे आप बीजा चेक कर सकते हो वह सथ इसमें बहुत सारे नमबर दिये नीचे जहां मोहर लगा है देखिए जहां मैंने लाल नंका इसको घेरा है यही होता है बीजा नंबर लिखा होता है इसमें अल तलब ठीक है यह तलब वाला जो है लिखा है यह अरभी में आप सोड़ दीजी यही पर नंबर होता है दस संका होता है तो यही नंबर होता है चल करना है। इसमें टाइब करना है। वीजा पूरा एक कच्छर आप जी नीचे आ रहा है छोड़ दीजिए लिखिए गवीजा विया यसे उसके बाद लिखिएगा चेक है उसके बाद इस पर देके कुए पर गुट कुए उसके बाद आप इंटर करक दिजिएगा इंटर करने के बाद देखिए वेफ साइट खुलेगा ठीक है बहुत सारा है ईविजा स्टेटस है वीजा अप्लिकेशन स्टेटस है कुए ती वीजा है तो आपको इधर उदर नहीं जाना है पहले वाले पे पहले वेफसाइट पे जो पहला नम्मर पे है यह और जिनल मिनिस्ट्री आप इंटिरियर के तरफ से है यह और जिनल है फेक नहीं है एक चीज नोट कर अपको पता चल जाएगा सही है तो सही है उस पर कोई सख करने वाली बात नहीं है तो मैं पहले वाले पे किलिक करूं गा यह नीचरी नीचे बहुत सारा दीखते हैं पहले वाले नमब loyal में ने तो आप मेगां नॉम्मर टिरनिए में यह क्रिक नोट कर लिजिएगा या फि पिर कहीं से भी आपको hotcopy हो च्छैसब्ड क्म दीजीएगा। दीए ऐसे खूलेगा स्टेट आप मिनिस्ट्री मिनिट्री मि toplर्ट के तरह आपको देखें लिखा अप्लाइफर इवीजा यू देखिए यह सब बहुत सारा लिखा है और उसके बाद आपको यह चोथे नमर पर जाना है रिन्यू रेसिजेंट्सी की नीचे जो लिखा है वीजा अपको क्लिक कर देना है जैसे क्लिक करेंगे तो आपको लगेगा सेम वहीं खुल गया नहीं से मैं लिखा हुआ है बीजा अप्लिकेसन नम्बर उसके नीचे लिखा है एक क्यप चाटेच जो नीचे टैक्स है तो किसमें आपको वीजा नमबर लिखके काल दो है जो जहां पर मैंने ऑ ब्रेकेट डाला था पृवला थीक है और उसके बार जो है कि इसमें आपस्के डाल наша दिएगा यह जो क्यप्चा है नीचे देखिए लिखा 90148 यह डाल दीजेगा और आपको डाल की जुए ओके करना है तो चलिए मैं डाल देता हूं क्यप्चा कि नाइन कि दर गया नाइन 901 90148 उसके बाद को सब्मिट कर देना है जैसे सब्मिट किये जहां से मैं दिखा रहा था उपर अप्लिकेशन नमबर आ गया और उसके लिखा मिनिस्टरी आप में एक्टेरियर के तरफ से है तो आप इसको जो है कि नोट कर लिजेगा यह वेपसाइट था आप आराम से चेक कर सकते हैं कोई दिक्कत नहीं है तो आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर दीजिए खास करके राहुल भाई आपके लिए वीडियो है आप देखिए पूरा और आपको समझ आ जाएगा अपना वीजा चेक कर सकते हैं और चैनल पर नहीं है तो सस्क्राइब कर लीजिए चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक लिए बाय बाय